Hello friends, C plus plus language में प्रोग्रामिंग स्किल को डेवलप करने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं Two way Stack का इंप्लीमेंटेशन। ये डेटा स्ट्रक्चर से रिलेटेड प्रोग्राम्स हैं जिनको हम C++ में बना रहे हैं और इसी सिलसिले में आज हमें Two way Stack बनाना है, जो कि कई लोगों का डाउट भी था और वो चाह रहे थे इसका एक वीडियो बना के पब्लिश करूं। तो इस वीडियो को मैंने दो पार्ट्स में बनाया, यानी Two way Stack को हम समझेंगे। आज हमारा पहला पार्ट है और इसमें हम बेसिक भी समझ लेंगे और प्रोग्राम बनाना स्टार्ट भी कर देंगे और बचा हुआ पोर्शन हम दूसरे पार्ट में करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम कॉन्सेप्ट समझते हैं कि Two way Stack क्या होता है, उसके बाद फिर इसका इंप्लीमेंटेशन देखेंगे। तो मैं यहाँ ये एज्यूम करके चल रहा हूँ कि आपको स्टैक का मतलब मालूम है। स्टैक जो कि last in first out principle पे वर्क करता है। हमें यहाँ पर एक नहीं दो स्टैक को इंप्लीमेंट करना है, पर एरे हमारे पास एक ही होगा। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने एक डेमोन्स्ट्रेशन के लिए एरे बनाया हुआ है। ये एक एरे है जिसमें 11 वैल्यूज मैं रख सकता हूँ क्योंकि इंडेक्स 0 से लेकर 10 तक है। तो हम कह सकते हैं कि इस एरे की जो कैपेसिटी है वो 11 है। और अब इसको दो स्टैक कैसे एज्यूम करें? एक स्टैक मैं एज्यूम कर सकता हूं लेफ्ट साइड की तरफ से, तो ये हो गया मेरे लिए स्टैक 1, और राइट साइड से मैं देखूंगा तो इसको बोल सकता हूं स्टैक 2। ये स्टैक में वैल्यूज इस ऑर्डर में फिल होंगी, यानी टुवर्ड्स राइट, लेफ्ट से राइट की तरफ वैल्यूज फिल होंगी। और इस स्टैक को, स्टैक 2 को मैं राइट से लेफ्ट की तरफ फिल करूंगा। ठीक है, तो मान लीजिए कि मुझे कुछ वैल्यू इंसर्ट करनी है, ठीक है, तो मैंने पुश किया, तो यहां पर पुश भी दो होंगे। एक हम बोलते हैं पुश लेफ्ट और एक हम बोलते हैं पुश राइट। ठीक है, तो पुश लेफ्ट और पुश राइट दो अलग-अलग फंक्शंस हैं। पुश का मतलब आपको मालूम है स्टैक के कंटेक्स्ट में, जब हमें स्टैक स्ट्रक्चर में वैल्यू रखनी होती है तो हम उसको बोलते हैं पुश, यानी इंसर्शन को हम बोलते हैं पुश। अब यहां पे क्योंकि दो स्टैक्स हैं, स्टैक 1 और स्टैक 2, तो हम पुश लेफ्ट और पुश राइट टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे। पुश लेफ्ट का मतलब होगा हम स्टैक 1 में पुश कर रहे हैं और पुश राइट का मतलब होगा स्टैक 2 में पुश कर रहे हैं। यहां ध्यान ये रहे कि हमारे पास एरे एक ही है, यानी जगह उतनी ही है, लेकिन हम उसे उसके अंदर दो स्टैक इंप्लीमेंट कर रहे हैं। अब मान लीजिए कि मैंने कोई वैल्यू पुश करी, पुश लेफ्ट, फंक्शन से। तो किसमें जाएगी ये वैल्यू? ये वैल्यू जाएगी स्टैक वन में। हमें यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि एक टॉप एलिमेंट हमें बनाना पड़ेगा। टॉप लेफ्ट नाम से एक वेरिएबल हम बना लेंगे जो कि स्टैक वन का टॉप होगा। इसी प्रकार से टॉप राइट नाम से एक वेरिएबल हम बनाएंगे जो कि इंफॉर्मेशन रखेगा स्टैक टू के टॉप एलिमेंट की। इनिशियली जब हमने कोई वैल्यू पुश नहीं करी होगी तो टॉप लेफ्ट में रहा होगा माइनस वन, लेकिन जैसे ही हम वैल्यू रखेंगे तो ये इंक्रीज हो जाएगी। इसी प्रकार से टॉप राइट में इनिशियली वैल्यू रहेगी इलेवन, ठीक है, क्योंकि टॉप लेफ्ट में जैसे माइनस वन है, क्योंकि सबसे छोटा इंडेक्स होता है ज़ीरो। अब ज़ीरो से छोटा इंडेक्स एक्चुअल में एग्जिस्ट करता नहीं है, पर ज़ीरो से छोटा नंबर है माइनस वन, तो टॉप लेफ्ट की वैल्यू अगर माइनस वन होगी तो ये इंडिकेट होगा कि स्टैक अभी एम्प्टी है। इसी प्रकार से स्टैक टू की बात करें तो वहाँ पे क्योंकि हम राइट से लेफ्ट की तरफ जा रहे हैं तो सबसे पहली वैल्यू जब इंसर्ट करेंगे तो वो इंडेक्स नंबर टेन पे स्टोर होगी। तो इनिशियली टॉप राइट की वैल्यू हम इलेवन रख रहे हैं, जो ये इंडिकेट कर रहा है कि अभी ये स्टैक टू एम्प्टी है। तो अब जैसे मैंने स्टैक वन में एक वैल्यू इंसर्ट कर दी है तो टॉप लेफ्ट की वैल्यू पहले तो इंक्रीमेंट होके ज़ीरो होगी और उसके बाद फिर पुश हो पाएगा टेन स्टैक वन के अंदर। अब मान लीजिए स्टैक वन में मुझे एक और वैल्यू पुश करनी है, दैट इज ट्वेंटी, तो पहले टॉप लेफ्ट की वैल्यू इंक्रीज होके वन होगी और उसके बाद फिर हम इसमें ट्वेंटी रख पाएंगे। सिमिलरली अगर मैंने कोई वैल्यू पुश राइट करी है, लेट से फिफ्टी, तो फिफ्टी कहाँ इंसर्ट होगा? तो पहले तो टॉप राइट की वैल्यू डिक्रीमेंट होगी, क्योंकि यहाँ पर इंडेक्स टेन हमें चाहिए सबसे पहले जिसमें वैल्यू इंसर्ट होगी, तो फिफ्टी स्टोर हो गया है इंडेक्स नंबर टेन पे। अब मैं एक और वैल्यू पुश करता हूँ, लेट से फोर्टी, राइट साइड में यानी स्टैक टू में पुश करता हूँ, तो पहले तो टॉप राइट की वैल्यू डिक्रीमेंट होगी, दैट इज नाइन, और उसके बाद ये फोर्टी यहाँ पर स्टोर हो जाएगा। तो आपको समझ में आ रहा है इस तरीके से स्टैक वन फिल हो रहा है, स्टैक टू फिल हो रहा है, जगह कॉमन है। अब अगर कोई एक स्टैक में ज़्यादा वैल्यू इंसर्ट हो जाती है तो वो इस एरे का ज़्यादा इस्तेमाल कर लेगा। फॉर एग्जाम्पल स्टैक वन में मैंने वैल्यू पुश करी थर्टी, फिर आ, फिर सपोज करो सेवेंटी, 90, 100, इस तरह से मैंने कुछ वैल्यूज पुश करी। तो कितनी वैल्यू और पुश हो गई, 30 पुश हो गया, 70 पुश हो गया, ठीक है, 90 पुश हो गया, 100 पुश हो गया, ठीक है। तो अभी टॉप लेफ्ट की वैल्यू कितनी हो चुकी होगी, 5। मान लीजिए और वैल्यू इंसर्ट करता हूँ, मैंने एक और वैल्यू इंसर्ट करी, सपोज करिए 60, 65, दो और वैल्यू इंसर्ट हो गई, तो 60 यहाँ चला जाएगा, 65 यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आ चुका है टॉप लेफ्ट 7। एक और वैल्यू इंसर्ट करता हूँ, फॉर एग्जांपल 68, तो ये कहाँ जाएगा, टॉप लेफ्ट हो जाएगा 8 और इसमें आ जाएगा 68। आप देख सकते हैं कि स्टैक 1 में ज़्यादा वैल्यूज़ हैं, स्टैक 2 में कम वैल्यूज़ हैं। पर अब ये सिचुएशन आ गई है कि चाहे मैं स्टैक 1 में रखने की कोशिश करूं या स्टैक 2 में एक और डेटा रखने की कोशिश करूं, दोनों ही सिचुएशन में हमारा एरे पूरा फिल हो चुका है। तो एरे फिल होने की ये सिचुएशन है, तो हम स्टैक ओवरफ्लो बोलेंगे, चाहे स्टैक 1 में पुश करें चाहे स्टैक 2 में पुश करें, नहीं हो सकता फिल। तो कॉमन एरिया यूज होने से ये फायदा होता है कि हम मेमोरी का एफिशिएंटली यूज कर पाते हैं। जिस स्टैक को ज़्यादा जगह की ज़रूरत है वो इस एरिया को यूज़ कर लेता है। हो सकता है स्टैक 1 में ज़्यादा पुश ऑपरेशन नहीं होते, स्टैक 2 में ज़्यादा पुश ऑपरेशन होते, तो स्टैक 2 इस एरे की ज़्यादा जगह कंज्यूम कर लेता। लेकिन अल्टीमेटली जब दोनों में वैल्यूज फिल होते होते ऐसी सिचुएशन आ जाएगी कि अब कोई जगह बची नहीं है, तो ये स्टैक ओवरफ्लो की सिचुएशन है। तो अब हमें इसे इंप्लीमेंट करना है। अब कोडिंग के थ्रू जब इंप्लीमेंट करना है तो सबसे पहले हम डेटा स्ट्रक्चर बनाने के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जो दो चीज़ें हमने बहुत इंपॉर्टेंट समझी हैं, एक बार उनको देख लें। सबसे पहली बात हमने देखी है कि एक सिंगल एरे यूज होता है दो स्टैक्स को इंप्लीमेंट करने के लिए। दूसरी चीज, यहाँ पे मेमोरी शेयर हो रही है, यानी कॉमन लोकेशन है जिसको स्टैक 1 भी यूज कर सकता है, स्टैक 2 भी यूज कर सकता है। अब बात करते हैं उस डेटा स्ट्रक्चर की। तो हम C++ में इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करने जा रहे हैं, तो हम एक क्लास बनाएंगे Two way Stack नाम से। उसके अंदर हमें कौन-कौन से वेरिएबल्स की ज़रूरत है। मुझे एक वेरिएबल तो इसलिए चाहिए कि मैं पूरे एरे का साइज रख सकूं, तो मैं उस वेरिएबल का नाम रख लेता हूं कैपेसिटी। कैपेसिटी कैपेसिटी वेरिएबल की वैल्यू, जैसे ये एग्जांपल है, इसमें 11 होगी, ठीक है ना, क्योंकि आ, हमें ये हिसाब रखना है कि टोटल हम हमारे पास जगह कितनी है, क्योंकि ये सब कुछ ज़रूरी होगा आ, हमारे टॉप की वैल्यू को डिसाइड करने के लिए, क्योंकि टॉप में इंडेक्सेस आने वाले हैं। दूसरा हमें वेरिएबल चाहिए लेफ्ट वाले स्टैक के टॉप एलिमेंट की इंफॉर्मेशन को रखने के लिए, दैट इज टॉप लेफ्ट।
ठीक, एक और वेरिएबल हमें चाहिए that is top right. Top right क्या करेगा, स्टैक टू के टॉप एलिमेंट की इंफॉर्मेशन रखेगा और इनिशियली टॉप लेफ्ट की वैल्यू माइनस वन रहेगी और टॉप राइट की वैल्यू जो कैपेसिटी है वो रहेगी, क्योंकि कैपेसिटी अगर 11 है तो 11 एक्चुअल में लास्ट पॉसिबल इंडेक्स से एक ज़्यादा है, राइट। और एक और हमें वेरिएबल चाहिए पीटीआर, जो कि पॉइंटर होगा, जो पॉइंट करेगा बेसिकली एरे को। तो इस इतने वेरिएबल्स हमको हमारे स्ट्रक्चर में रिक्वायर्ड। तो क्या आपको स्ट्रक्चर क्लियर हो गया? तो जब हम एरे बनाएंगे तो वो एरे जितना कैपेसिटी होगी उसके हिसाब से एरे बन जाएगा। तो एक फंक्शन हम ऐसा बना लेंगे जिससे कि ये कैपेसिटी डिसाइड हो सके। ओके, वो हम कंस्ट्रक्टर के थ्रू भी करवा सकते हैं, राइट। तो अब मैं बताता हूँ कौन कौन से फंक्शंस हमको इसमें बनाने हैं, लेकिन उससे पहले जो अभी हमने समझा उसको आप सिस्टमेटिकली देख लें। तो ये है हमारा Two way Stack के एडीटी का स्ट्रक्चर वाला पार्ट, कौन कौन से वेरिएबल्स किस पर्पज से बनने वाले हैं ये भी हमने डिस्कस किया। अब हम बात करते हैं कि कौन कौन से फंक्शंस हमें इसमें बनाने चाहिए। तो हमें चाहिए तो हमें एक फंक्शन बनाना चाहिए पुश लेफ्ट, जो कि लेफ्ट वाले स्टैक में वैल्यू को पुश करेगा। इसी प्रकार से पुश राइट नाम का फंक्शन होगा जो स्टैक टू में वैल्यू को पुश करेगा। वैल्यू को निकालने के लिए भी हम पॉप लेफ्ट और पॉप राइट बनाएंगे, या लेफ्ट इंडिकेट कर रहा है लेफ्ट वाले स्टैक को यानी स्टैक वन को, और राइट इंडिकेट कर रहा है राइट वाले स्टैक को यानी स्टैक टू को। इसी प्रकार से पीक लेफ्ट और पीक राइट, मैं आपको याद दिला दूं पीक फंक्शन और पॉप फंक्शन में फर्क इतना है कि पॉप डिलीट कर देता है वैल्यू को, जबकि पीक वैल्यू को डिलीट नहीं करता है, सिर्फ उस वैल्यू को रिटर्न भर करता है, right. Is empty left, is empty right, यानी लेफ्ट वाला स्टैक एम्प्टी हो गया है, एम्प्टी है क्या? ये चीज़ टॉप लेफ्ट से हम इजीली बता सकते हैं कि अगर टॉप लेफ्ट की वैल्यू माइनस वन है तो वो एम्प्टी है। इसी प्रकार से राइट वाला स्टैक में अगर टॉप राइट की वैल्यू कैपेसिटी के बराबर है तो हम कहेंगे कि वो एम्प्टी है। अच्छा देखिए, एम्प्टी तो दोनों अलग अलग हो सकते हैं, यानी हो सकता है एक एरे में, एक स्टैक में मैंने वैल्यूज रख दी हैं, दूसरे स्टैक में अभी कोई वैल्यू नहीं रखी है, तो स्टैक वन हो सकता है एम्प्टी ना हो लेकिन स्टैक टू एम्प्टी हो। लेकिन जब बात करते हैं ओवरफ्लो की, यानी स्टैक जब फुल हो चुका है, तो ऐसा नहीं हो सकता कि स्टैक वन फुल है और स्टैक टू फुल नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता। अगर फुल होंगे तो दोनों फुल होंगे।
एम्प्टी अलग अलग हो सकते हैं कि एक एम्प्टी है पर दूसरा एम्प्टी नहीं है, लेकिन फुल दोनों एक साथ ही होंगे, क्योंकि जैसे आप इस एरे में देख रहे हैं कि अगर स्टैक वन के लिए फुल हो चुका है, इसका मतलब आगे जगह नहीं है रखने के लिए, तो जगह तो वही कॉमन है जो स्टैक टू भी यूज कर रहा है। तो अगर स्टैक वन के लिए जगह नहीं बची है तो स्टैक टू के लिए भी जगह नहीं बची है। जैसे कि इस एग्जाम्पल में दिख रहा है, स्टैक वन की लास्ट एलिमेंट है 68 और स्टैक टू का लास्ट एलिमेंट है 40, दोनों के बीच में जगह ही नहीं है। अब पहले स्टैक के लिए जगह नहीं है तो दूसरे स्टैक के लिए भी जगह नहीं है। तो फुल के लिए मुझे एक ही फंक्शन बनाना पड़ेगा, दैट इज इज फुल. तो कुल मिला के हमें ये सारे फंक्शंस हैं जो इस एडीटी में बनाने हैं। तो हमारे पास जो क्लास का ढांचा तैयार होता है उसमें ये सारी चीज़ें होंगी। तो अब बस कोडिंग करनी बाकी है, बाकी हमें सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं कि किस फंक्शन से हमें क्या काम लेना है। तो अब अपन कोडिंग स्टार्ट करते हैं। तो अब मैं कोड ब्लॉक्स में ये कोडिंग करना स्टार्ट कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं एक नई फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। तो मैंने डेटा स्ट्रक्चर के प्रोग्राम सारे यहाँ रखे हुए हैं, तो यहीं पर एक नई फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। फाइल का नाम two way stack, two way stack dot C P P. हम C++ में प्रोग्रामिंग कर रहे हैं इसलिए CPP। ओके, और इसी फाइल को अब मैं ओपन भी कर देता हूँ। ठीक है, अब इसमें हमें कोडिंग करनी है। ओके, सबसे पहले C++ का प्रोग्राम है, हैश इंक्लूड आईओस्ट्रीम हेडर को हम इंक्लूड कर लेते हैं। इसके बाद using name space std। Okay, अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं क्लास। क्लास का नाम रखा है Two way Stack. ठीक, इसके अंदर जैसा कि अभी हमने स्ट्रक्चर सोचा था, प्राइवेट वेरिएबल्स बना रहा हूं। सबसे पहले int capacity, int top left, int top right और एक पॉइंटर। इसके बाद पब्लिक, और एक मुझे बनाना चाहिए कंस्ट्रक्टर जिसका नाम है Two way Stack. ठीक है, ये कंस्ट्रक्टर एक आर्ग्यूमेंट लेगा जो कि कैपेसिटी के लिए रहेगा, और इसका मतलब जैसे ही कोई Two way Stack का ऑब्जेक्ट बनाएगा कंस्ट्रक्टर कॉल हो जाएगा, और कंस्ट्रक्टर में आपको एक आर्ग्यूमेंट पास करना होगा जो कि होगा कैपेसिटी की वैल्यू। तो कैपेसिटी वेरिएबल में मैंने एक वैल्यू रख दी है, दैट इज कैप, ठीक है। तो जो भी वैल्यू इसमें पास होगी कंस्ट्रक्टर में वो वैल्यू कैपेसिटी में सेट हो जाएगी। तो ऑब्जेक्ट के अंदर जो कैपेसिटी नाम का वेरिएबल है उसके अंदर कुछ वैल्यू आ जाएगी। तो हमारे एग्जाम्पल के हिसाब से अभी हम जैसे देख रहे थे तो हमने 11 रख दिया। तो जब भी हम इसका ऑब्जेक्ट बनाएंगे, अब देखिए मैं मेन फंक्शन भी साइमल्टेनियसली बना देता हूँ, मेन, और मेन फंक्शन के अंदर हम क्या करने वाले हैं, Two way Stack का एक ऑब्जेक्ट बनाने वाले हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, Two way Stack, इसका ऑब्जेक्ट बना रहा हूं मैं, ऑब्जेक्ट बना देता हूं एस, ठीक है, स्टैक के लिए एस, और इसको बनाते वक्त मैंने इसमें वैल्यू पास कर दी 11। तो इसका मतलब क्या है, इसकी कैपेसिटी हो गई होगी 11। जैसे ही ऑब्जेक्ट बना, ऑब्जेक्ट बनते ही उसके अंदर 11 पहुंच गया, ठीक है। ओके, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे फंक्शंस बनाने हैं इसके कुछ, कौन कौन से फंक्शंस हमको बनाने हैं अभी हमने डिसाइड किया था, ये सारे वो फंक्शंस हैं जो हमको बनाने हैं, ठीक है। ओके, ये सब मैं फंक्शन अब क्लास के अंदर डिक्लेयर करने वाला हूँ, एक एक करके सारे फंक्शन। सबसे पहले पुश राइट, पुश लेफ्ट, है ना। तो पुश लेफ्ट फंक्शन क्या करेगा, वैल्यू को पुश करेगा, कुछ रिटर्न नहीं करेगा। ओके, पुश राइट फंक्शन क्या करेगा, ये राइट वाले स्टैक में वैल्यू पुश करेगा, कुछ भी रिटर्न नहीं करेगा। पॉप लेफ्ट, ये एक इंट टाइप की वैल्यू रिटर्न करेगा। अच्छा, पुश लेफ्ट और पुश राइट में क्या वैल्यू पुश करानी है ये भी हम यूज़र से ले सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ लिख लिया वैल्यू के लिए वैल, यहाँ पर भी लिख देता हूँ वैल, क्योंकि किस वैल्यू को पुश कराना है वो हम यहाँ पे पास कर रहे हैं। सिमिलरली पुश राइट और उसके बाद पॉप लेफ्ट पॉप राइट से हम वैल्यू निकालने वाले हैं, इसलिए उनका रिटर्न टाइप है। पीक लेफ्ट पीक राइट में भी यही बात है, बस स्टैक से वैल्यू रिमूव नहीं होगी, पीक होगी, यानी सिर्फ व्यू होगी। और इसी प्रकार से int peek right is empty, ये ज़ीरो या वन रिटर्न करेगा, इसलिए इसका रिटर्न टाइप भी इंट रखना पड़ेगा। And is empty right, is empty right में भी रिटर्न टाइप इंट होगा क्योंकि ज़ीरो या वन रिटर्न होगा। इज फुल, इसमें भी रिटर्न टाइप इंट होगा, ठीक है। तो ये हमने सारे फंक्शंस डिक्लेयर कर लिए, एक एक करके हम सारे फंक्शंस बनाने वाले हैं। सबसे पहले मैं इज फुल की बात करता हूँ, फुल कब होगा, तो इंट क्लास का नाम two way stack, scope resolution operator, function का नाम इज फुल।
ठीक है, तो जब भी इस फुल कॉल होगा हम ये देखेंगे क्या टॉप लेफ्ट की वैल्यू, टॉप लेफ्ट की वैल्यू और टॉप राइट की वैल्यू, सोचिए क्या होगी अगर पूरा फिल होगा तो क्या होगी, आप खुद सोचिए फिर मैं लिखता हूं। हम्म? अगर पूरा फुल हो गया, जैसे कि यहां पर ये पूरा फुल हो गया, आप देखिए स्टैक वन में लास्ट वैल्यू है 68, तो टॉप लेफ्ट की वैल्यू कितनी है 8, और स्टैक टू में लास्ट वैल्यू है 40, तो टॉप राइट की वैल्यू कितनी है 9। तो इसका मतलब टॉप लेफ्ट और टॉप राइट लगातार में ही होंगे। अगर टॉप लेफ्ट 8 है तो टॉप राइट 9 होगा। तो टॉप लेफ्ट में अगर 1 ऐड करूं तो किसके बराबर हो जाएगा, टॉप राइट के। तो अगर ऐसा हो जाता है तो स्टैक पूरा फुल है। ठीक है, तो if top left plus one equals to top right, अगर ऐसा है तो हम बोलेंगे ये जो स्टैक है ये पूरा भर चुका है, तो हम रिटर्न करा देंगे 1, मतलब Two way Stack में इस फुल बोल रहे हैं ना, इस फुल, क्या ये फुल हो चुका है? यस, ये फुल हो चुका है। एल्स रिटर्न करा देंगे 0, मतलब अभी ये फुल नहीं हुआ है। तो हमने एक फंक्शन बना लिया है। अब यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। यदि आप इस तरह के और वीडियोस देखने में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस चैनल को जरूर SUBSCRIBE करिए। इसके अलावा मेरी एक वेबसाइट है www.mysirg.com, इस वेबसाइट को ज़रूर से visit करिएगा एक बार। यहाँ पर आपको मेरे सारे वीडियोस के लिंक बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड मैनर में मिल जाते हैं। आपको याद दिला दूं कि मेरे YouTube पे एक से अधिक चैनल्स हैं और इस वजह से हो सकता है कि आपने सारे चैनल्स ना देखे हों और कुछ वीडियोस आपने अभी तक देखे ही ना हो। तो जो आप ढूंढ रहे हैं, जो आपको नहीं मिल रहा है, हो सकता है वो दूसरे चैनल पर रखा हो। इसीलिए आप इस वेबसाइट को एक्सेस करें और यहाँ पर आप देखेंगे कि अलग-अलग कोर्स के वीडियोज़ ऑर्गेनाइज्ड मैनर में रखे हुए हैं, यानी जो कोर्स आप करना चाहते हैं उस कोर्स को सेलेक्ट करिए, उसके सारे वीडियोस देखिए। प्रोग्रामिंग स्किल को डेवलप करना है किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज में तो उसके वीडियो सेपरेटली बने हुए हैं। यहाँ पे नोट्स मिलेंगे, यहाँ पे कैंपस प्रिपरेशन से रिलेटेड मटेरियल मिलेगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलेंगे, इंटरव्यू क्वेश्चंस मिलेंगे, बहुत सारा स्टफ मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, यहाँ डेली एक नया वीडियो पब्लिश होता है, तो हो सकता है जो आप ढूंढ रहे हैं वो आज पब्लिश होने वाला हो, इसलिए आप इसको डेली visit करें। इसके अलावा ये सारे के सारे वीडियोस हिंदी में हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो यदि आपको लगे कि ये बहुत ही काम का है तो प्लीज़ आप इसको शेयर ज़रूर करिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप में या फेसबुक वॉल पे, या अपने दोस्तों को मौखिक रूप से बताइए, क्योंकि जितने ज़्यादा लोगों तक आप इस बात को पहुंचाएंगे उतने लोगों को इसका फ़ायदा मिल पाएगा। Thank you.